इन दिनों केरल में nipah virus के दो संदिग्ध केस मिलने से हड़कंप मचा हुआ है। इसके बाद से प्रशासन अलर्ट मोड पर है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने इस मामले को लेकर आपात बैठक बुलाई है। साथ ही विभाग ने इसको लेकर लोगों में जागरूकता फैलाना शुरू कर दिया है। जिन लोगों की मौत हुई है उन मरीजों में nipah virus के लक्षण मिले हैं, जिसके बाद से ही लोगों में डर बना हुआ है। बता दें, केरल में 2018 में पहली बार nipah virus संक्रमण की पुष्टि हुई थी। इसलिए वायरस लक्षण देखने के बाद केरल के कोझिकोड जिले में nipah virus से संबंधित अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। अब कई लोगों के मन में सवाल होंगे कि nipah virus कैसे पैदा होता है। WHO के मुताबिक निपाह जानवरों से पैदा होने वाला एक वायरस है। nipah virus को NIV के नाम से भी जाना जाता है। ये वायरस जानवरों और इंसान दोनों में ही फैलता है। बताया जाता है कि फ्रूट बैट से इस वायरस का जन्म हुआ था। बांग्लादेश में 2004 में पहली बार इसके बारे में पता चला था, जहां कुछ लोगों ने खजूर के पेड़ से निकलने वाले फ्लूइड को चखा था, जो कि फ्रूट बैट के संपर्क में आया था, जिसके बाद पुष्टि हो चुकी थी कि ये वायरस इंसानों से इंसान में फैल सकता है। आपको बता दें कि जिस चमगादड़ को इस वायरस का होस्ट माना जाता है उसे फ्लाइंग फॉक्स भी कहते हैं। ये खासतौर पर दक्षिण एशिया के पेड़ों पर पाए जाते हैं। वहीं मलेशिया में जब ये वायरस फैला था तब रिसर्च में एक और बात सामने आई थी, जिसमें पता चला था कि nipah virus सुअरों में फैलता है और फिर उसके बाद वो लोगों में फैलने लगता है। इसलिए जो लोग वायरस से जूझ रहे हैं, सुअरों के संपर्क में आए हैं और उनमें ये वायरस फैला है। nipah virus के लक्षण के बारे में बात करें तो वायरस से इन्फेक्टेड होने के बाद इतना तेज बुखार आता है कि कुछ ही घंटों में इंसान की ऐसी स्थिति हो जाती है कि वो कोमा में जा सकता है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितनी खतरनाक बीमारी है। इसके अलावा इन्फेक्शन की शुरुआत से ही मरीज को सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। संक्रमित लोगों में बुखार, तेज सिर दर्द, शरीर में दर्द, उल्टी और गले में खराश होने लगती है। nipah virus के मामलों में मृत्यु दर 40 से 75% हो सकती है। इसके इलाज के बारे में बात करें तो nipah virus संक्रमण के लिए कोई दवा या टीका नहीं है। हालांकि WHO ने WHO अनुसंधान और विकास ब्लूप्रिंट के लिए निपाह को प्राथमिकता वाली बीमारी के रूप में पहचाना। इसके अलावा गंभीर सांस की दिक्कत और पेट या आंत में दिक्कत आने पर इलाज के डॉक्टर से परामर्श की सलाह दी जाती है। अलावा गंभीर सांस की दिक्कत और पेट या आंत में दिक्कत आने पर इलाज के लिए डॉक्टर से परामर्श लेने की सलाह दी जाती है। खबर यहीं तक थी। इसके साथ आप देखते रहिए punjabkesari.com।